Hello friends, welcome to my channel home science let's crack it. मैं हूं डॉक्टर वंदना गुप्ता और मैं यहां आपको यूपीटी, टीजीटी और पीजीटी का जो अभी एग्ज़ाम होने वाला था, मींस जो अभी नोटिफिकेशन आया हुआ था, लेकिन अभी उसको कैंसिल कर दिया गया है। लेकिन आप टेंशन मत लीजिएगा, जल्दी ही उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा। मे बी दिसंबर तक नोटिफिकेशन, नया नोटिफिकेशन आ जाएगा और एग्ज़ाम भी जल्दी ही होगा। इसलिए आप अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखिएगा, उसको बंद मत करिएगा, क्योंकि जल्दी ही आएगा नोटिफिकेशन और एग्ज़ाम भी जल्दी ही होगा। तो इसका मैंने आपके साथ टीजीटी का जो है सिलेबस डिस्कस किया था, जिसमें कि हमने उसको हिंदी और इंग्लिश दोनों में डिस्कस किया था। तो जल्दी ही हम पीजीटी का भी सिलेबस हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो हमने इसमें जो पहली यूनिट है आहार एवं पोषण की, यानी कि फूड एंड न्यूट्रिशन की, उसमें हमने डिस्कस किया था कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स, ओके, जो कि अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं या फिर आपको वो बेसिक्स हैं तो आपको जानना जरूरी है अगर आप Home Science पढ़ रहे हो देन. सो, अब जो नेक्स्ट टॉपिक है आहार की संरचना, वर्गीकरण एवं कार्य, means composition, classification and function of food या फिर डाइट। तो इसको हम आज इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आहार की संरचना, वर्गीकरण और उसका कार्य। तो जैसे जो classification of food है, यानी कि उसका जो वर्गीकरण है फूड का, तो उनको कई बेसिस पर जो है क्लासिफाई किया जाता है, ठीक है। उनकी प्रॉपर्टी यानी कि जो उसमें गुण पाए जा रहे हैं, उनके जो कार्य हैं, या फिर उनकी जो आवश्यकता है हमारे लिए, या फिर जो उनकी सांद्रता है, और या फिर जो उनका पोषण मूल्य है, तो उनके बेसिस पर जो है भोजन को कई कैटेगरी में क्लासीफाई किया गया है। चलिए तो पहले हम स्टार्ट करते हैं, जैसे कि बाय केमिकल नेचर के अकॉर्डिंग इन्हें carbohydrate, protein, fats, vitamins, minerals, dietary fibre, water में क्लासीफाई किया गया है। फंक्शन के अकॉर्डिंग इन्हें एनर्जी गिविंग, बॉडी बिल्डिंग और प्रोटेक्टिव फूड्स में क्लासीफाई किया गया है। उनकी प्रॉपर्टी यानी कि उनके गुण के अकॉर्डिंग उन्हें ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक में डिवाइड किया गया है। मास के अकॉर्डिंग मैक्रोन्यूट्रिएंट्स और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स, ओरिजिन के यानी कि जहाँ से उनका उत्पादन हुआ है, जहाँ से वो मतलब उत्पाद हुए हैं, उत्पन्न हुए हैं फूड्स, यानी जैसे कि प्लांट फूड्स और एनिमल फूड्स, और उनके पोषण मूल्य के अकॉर्डिंग उनको बारह कैटेगरी में क्लासीफाई किया गया है। चलिए तो पहला देखते हैं हम कि रासायनिक प्रकृति के अनुसार यानी कि केमिकल नेचर के अनुसार उन्हें जो मैंने बताया कि इनमें क्लासीफाई किया गया है। फिर है केमिकल प्रॉपर्टी यानी कि उनके गुणों के अनुसार जो है उन्हें ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक फूड्स में या फिर न्यूट्रिएंट्स आप कह सकते हो में क्लासीफाई किया गया है। अब जो ऑर्गेनिक यानी ऑर्गेनिक का मतलब है कार्बनिक, ठीक है, जो कार्बनिक पोषक तत्व होते हैं या कार्बनिक जो फूड होते हैं, तो उन वो क्या होते हैं कि इनमें कहा गया है कि जो ऑर्गेनिक फूड्स होते हैं यानी कि ऑर्गेनिक जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जो फूड्स में न्यूट्रिएंट न्यूट्रिएंट्स पाए जा रहे हैं, पोषक तत्व पाए जा रहे हैं, वो वो होते हैं जिनमें कि कार्बन तत्व यानी कि कार्बन एलिमेंट पाए जाते हैं। ठीक है, वो न्यूट्रिएंट्स, वो पोषक तत्व जिनमें कार्बन तत्व पाए जाते हैं वो ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स कहलाते हैं। और जिन भोज्य पदार्थों में ये ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स होते हैं उन्हें ऑर्गेनिक फूड कहते हैं। ओके, अब आते हैं इनऑर्गेनिक यानी कि अकार्बनिक। तो आकार अकार्बनिक पोषक तत्व वे होते हैं जिनमें कि कार्बन तत्व नहीं पाए जाते हैं और जिनमें ये कार्बन तत्व नहीं पाए जाते जिन फूड में, उन्हें इनऑर्गेनिक फूड कहते हैं। ठीक है, अब ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स में कौन-कौन से आते हैं? कार्बोहाइड्रेट है, वसा है और प्रोटीन है और विटामिन्स है। जबकि जो वाटर और मिनरल्स यानी कि जो वाटर है और जो खनिज तत्व हैं वो आपके इनऑर्गेनिक में आते हैं। अब बात करते हैं उनके मात्रा के अनुसार यानी कि मास जो उनका द्रव्यमान है उनके अनुसार, उनके भार के अकॉर्डिंग उन्हें मैक्रो और उन्हें माइक्रो में डिवाइड किया गया है। अब माइक्रो न्यूट्रिएंट्स वे होते हैं जो कि हमें डेली बेसिस पर यानी कि रोज हमें उनकी ज़रूरत होती है और अधिक मात्रा में ज़रूरत होती है, यानी कि लार्ज क्वांटिटी में उनकी आवश्यकता होती है। जैसे कि कार्बोहाइड्रेट है, प्रोटीन है और वसा है यानी कि फैट है, ये मैक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं और इन्हें हमें रोज इनकी ज़रूरत पड़ती है और ये हमारे जो भी हम डाइट ले रहे हैं, जो आहार ले रहे हैं, उनका आधार होते हैं। ओके, अब आते हैं माइक्रोन्यूट्रिएंट्स। तो ये वे हैं जिन्हें कि हमें बहुत कम मात्रा में ज़रूरत होती है। ये हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है, मानी महत्वपूर्ण तो बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन इन्हें हम अगर कम मात्रा में यानी कि अगर मिलीग्राम्स में भी लेते हैं, ठीक है, देन तब भी हमारी जो रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल हो जाती है। यानी कि जो इनकी रिक्वायरमेंट होती है वो मिलीग्राम्स या इससे भी कम मात्रा में हमें इनकी ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, ये क्या करते हैं, ये हमारे जो शरीर के मेटाबॉलिज्म है यानी जो हमारा जो तंत्र है, चयापचय प्रोसेस जो हमारे शरीर में होती है, जो एनर्जी प्रोसेस हो रही है, जो हमारे शरीर को एनर्जी ऊर्जा मिल रही है, तो इनको रेगुलेट करने का यानी रेगुलर बेसिस पर इन प्रक्रियाओं को चलाने का जो काम है वो यही तत्व करते हैं, यानी कि माइक्रो न्यूट्रिएंट्स करते हैं। अब इनमें कौन-कौन से आते हैं माइक्रो न्यूट्रिएंट्स में? विटामिन्स हैं और मिनरल्स यानी कि विटामिन्स और खनिज तत्व आते हैं। ओके, अब आते हैं नेक्स्ट पर। अब उनकी उत्पत्ति के अनुसार यानी कि उनके ओरिजिन के अनुसार जो है उन्हें प्लांट यानी कि पेड़ पौधों से प्राप्त होने वाले पदार्थों में और जो एनिमल यानी कि जो जंतु से भोज्य पदार्थ प्राप्त होते हैं उनमें डिवाइड किया गया है। तो या तो आपको पता ही है कि प्लांट से जो हमें मिल रहे हैं यानी कि जो हरी साग सब्जियों और फल से हमें मिल रहे हैं, और एनिमल्स का मतलब है इसमें जो भी सारे मांसाहारी पदार्थ आ जाएंगे और इसके साथ साथ जो दूध यानी कि ये भी हमें एनिमल से ही प्राप्त हो रहे हैं, दूध और जो दूध से बनने वाले पदार्थ हैं वो सारे इसमें आ जाएंगे।
फिर बात करते हैं उनके पोषण मूल्य के अनुसार यानी कि न्यूट्रिटिव वैल्यू के अनुसार इन्हें देख लीजिए आप जो है डिफरेंट कैटेगरी में डिवाइड किया गया, जैसे कि cereals and millets, pulses, nuts and oil seeds, vegetables, green leafy, non leafy, roots and tubers, fruits, milk and milk product, animal food जैसे कि meat, fish, liver, egg etcetera, carbohydrate और कॉन्डिमेंट्स एंड स्पाइसेस। तो ये डिफरेंट डिफरेंट हैं जिन्हें कि उनके पोषण मूल्य के आधार पर डिवाइड किया गया है। इसे मैं फर्दर जब मैं आपको खाद्य समूह पढ़ाऊंगी, यानी कि जब आपको जो खा-, खाद्य समूह यानी कि जो फूड ग्रुप्स मैं पढ़ाऊंगी जो कि Indian Council of Medical Research के द्वारा दिया गया है, पुराना भी और नया भी, दोनों मैं आपको पढ़ाऊंगी। तो उसमें मैं ये सारी जो ग्रुप्स दिए गए हैं ये सारे उसमें आपके साथ मैं डिस्कस करूंगी और उसके साथ साथ उसमें जो पोषक तत्व पाए जा रहे हैं वो भी हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। अब देखिए function of food यानी कि भोजन का काम क्या है, हमारा जो आहार हम ले रहे हैं उनका काम क्या है, तो वो यहाँ पर हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो इनके तीन जो है मुख्य कार्य होते हैं, एक तो फिजियोलॉजिकल है, दूसरा साइकोलॉजिकल है और सोशल है। फिजियोलॉजिकल यानी कि जो हमारी शारीरिक गतिविधियां हैं उनमें ये क्या जो है रोल निभाते हैं, क्या भूमिका अदा करते हैं, तो वो है जिसमें कि आपका आ जाएगा एनर्जी गिविंग यानी कि जो हमको ये ऊर्जा प्रदान करते हैं, हमारे बॉडी को बिल्ड यानी बनाने में जो मदद कर रहे हैं और हमारे शरीर को सुरक्षा प्रदान कर रहे हैं और हमारी जो शरीर की प्रोसेसेस हो रही हैं रेगुलर बेसिस पर उनको रेगुलेट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये इनका शारीरिक रूप से कार्य हो गया। उसके बाद में साइकोलॉजिकल में जो मानसिक रूप से काम करते हैं और सोशल का मतलब है कि सामाजिक रूप से भी भोजन बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। चलिए डिस्कस करते हैं फिर हम कि शारीरिक भोजन यानी कि जो फिजियोलॉजिकल फूड्स हैं उनमें कौन-कौन से energy giving, body building, protective and regulatory और एक और है मेंटेनेंस ऑफ हेल्थ, ठीक है। तो अब ये इसे यहाँ पर डिस्कस किया गया है कि हम जो डेली बेसिस पर खा रहे हैं, ठीक है, क्यों खा रहे हैं, ठीक है, डेली बेसिस पर हम खाना क्यों खा रहे हैं, क्योंकि हमें ऊर्जा चाहिए, ठीक है। जो एनर्जी गिविंग फूड हमें ऊर्जा प्रदान कर रहे हैं, जो बॉडी बिल्डिंग फूड है वो हमारे जो बोन्स हैं, जो हमारी हड्डियां हैं, जो हमारी मांसपेशियां हैं, उनको ग्रो करने में हेल्प कर रहे हैं, उनके डेवलपमेंट, उनके विकास में हेल्प करते हैं। और जो प्रोडक्टिव फूड्स हैं वो हमारे शरीर को रोगों से सुरक्षित रखते हैं, ठीक है। फिर है ऊर्जा देने वाले भोजन में जैसे कि कार्बोहाइड्रेट है, फैट्स है और प्रोटीन्स हैं, ये तीनों ही हमें ऊर्जा प्रदान करते हैं। अब ये अलग-अलग ऊर्जा प्रदान करते हैं, ठीक है। इनकी अगर हम मात्रा की बात करें तो एक ग्राम अगर आप कार्बोहाइड्रेट लेते हो तो आपको चार किलो कैलोरी एनर्जी मिलती है और एक ग्राम अगर प्रोटीन लेते हो तो सेम ही है, उससे भी आपको चार किलो कैलोरी ही एनर्जी मिलेगी। जबकि अगर आप एक ग्राम फैट लेते हो यानी कि वसा लेते हो, देन आपको नाइन किलो कैलोरी एनर्जी मिलेगी, जो कि आपकी कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन दोनों को अगर मिला दिया जाए तो उससे भी ज्यादा है, ठीक है। तो इस वजह, इस तरीके से जो वसा हम फैट लेते हैं उससे हमें अधिक एनर्जी मिलती है।
अब इस जो ये एनर्जी गिविंग फूड्स हैं उनको भी दो में डिवाइड किया गया है। एक तो है जिसमें कि आपके सीरियल्स यानी कि अनाज हैं, दालें हैं और जो नट्स हैं और ऑयल सीड्स हैं, ठीक है, और जो रूट्स है यानी कि जो जड़ वाली सब्जियां हैं, तने वाली सब्जियां हैं, ये सारी आ जाती हैं। और दूसरा है जिसमें कि सिंपल कार्बोहाइड्रेट आ जाते हैं, जैसे कि शुगर है, फैट्स हैं, ऑयल्स हैं, जिससे कि हमें सिर्फ और सिर्फ ऊर्जा मिलती है या फिर ज़्यादा से ज़्यादा जैसे शुगर है उससे हमें सिर्फ ऊर्जा मिलती है, कार्बोहाइड्रेट मिलता है, उसके अलावा और कुछ भी नहीं मिलता है। जबकि जैसे फैट्स हैं, ऑयल्स हैं, तो इनसे हमें क्या है कि प्रोटीन भी मिल रही है, लेकिन और इसके साथ साथ हमें जो फैटी एसिड्स हैं वो मिल रहे हैं और जो फैट सॉल्युबल विटामिन हैं वो भी मिलते हैं, लेकिन ऊर्जा सबसे अधिक मिलती है। तो ये सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स में आ गए हैं, ठीक है, तो ये दो हो गया। अब बात करते हैं कि जो सीरियल्स यानी कि जो अनाज समूह है वो हमें एनर्जी तो दे ही रहे हैं अधिक मात्रा में, ठीक है, उसके अलावा हमें प्रोटीन भी देते हैं, मिनरल्स भी दे रहे हैं और विटामिन्स भी दे रहे हैं। और जो दाल है वो हमें प्रोटीन मुख्य रूप से देते हैं, ठीक है, वो हमें एनर्जी तो प्रोवाइड कर ही रहे हैं, उसके अलावा जो है एनर्जी के अलावा वो हमें प्रोटीन भी अच्छी मात्रा में देते हैं। और जो बी विटामिन्स हैं जैसे कि B one, B two, B three, B four, तो ये सारे विटामिन्स भी ये हमको प्रोवाइड करते हैं। और जो नट्स और ऑयल सीड्स हैं, ठीक है, यानी कि सीड्स से जो ऑयल प्राप्त होते हैं, बीज से जो ऑयल प्राप्त होते हैं, और नट्स में जैसे कि काजू, बादाम, अखरोट, ये सारे आ गए, तो इसमें भी ये भी एनर्जी के बहुत ही अच्छे सोर्स होते हैं, ठीक है। और इसके अलावा ये हमें हमको फैट्स भी, वसा भी दे रहे हैं और इसके साथ साथ में प्रोटीन भी दे रहे हैं और जो फैट सॉल्युबल विटामिन है वो भी देते हैं। अब अगर हम रूट्स और ट्यूबर्स की बात करें, यानी कि जड़ और जो तने से हमें सब्जियां प्राप्त हो रही हैं, तो वो भी जो है एनर्जी के अच्छे सोर्स होते हैं, ठीक है, एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि आलू, आलू है, अरवी है, ठीक है, प्याज है, तो ये सारे जो है रूट्स एंड ट्यूबर्स में आ जाते हैं। तो ये एनर्जी तो हमको दे ही रहे हैं, उसके अलावा कुछ मात्रा में ये हमको मिनरल्स और विटामिन्स भी देते हैं, मतलब कुछ मात्रा में देते हैं, बहुत अधिक नहीं। अब अगर प्योर कार्बोहाइड्रेट की बात करें तो हमने बताया जैसे कि शुगर है जो कि सिर्फ आपको सिर्फ और सिर्फ ऊर्जा प्रदान करता है, इसीलिए इसको एम्प्टी कैलोरी भी कहते हैं। अगर क्वेश्चन ये आता है कि एम्प्टी कैलोरी कौन प्रोवाइड करता है, देन आप आंसर करोगे शुगर, और शुगर में आपका आ जाएगा ग्लूकोज, ओके। और फैट्स की बात करें तो ये हमें कंसंट्रेटेड सोर्स ऑफ एनर्जी देता है और उसके साथ में फैट सॉल्युबल विटामिन्स यानी कि जो वसा में घुलनशील विटामिन्स हैं वो भी प्रदान करते हैं। कंसंट्रेटेड सोर्स ऑफ एनर्जी का मतलब है कि जिससे कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन्स जो हमें एनर्जी प्राप्त हो रही है उससे अधिक जो है हमें का इससे वसा से वह एनर्जी प्राप्त होती है।
अब दूसरी बात कर, दूसरे जो फूड्स हैं, जैसे कि बॉडी बिल्डिंग फूड्स, यानी कि इसको हिंदी में बोलेंगे शरीर सौष्ठव भोजन, ठीक है। इसमें देखते हैं कौन कौन से आते हैं। ये जो फूड्स हैं वो प्रोटीन में रिच होते हैं, ठीक है, इसलिए इनको जो है बॉडी बिल्डिंग फूड्स कहते हैं। इनको भी दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। पहला है जिसमें कि मिल्क, एग, मीट और फिश आते हैं। अब ये जो मिल्क, एग, मीट और फिश हैं, इनमें जो है प्रोटीन अच्छी मात्रा में पाया जाता है और इसके साथ साथ इसमें जो प्रोटीन पाई जाती है उसकी बायोलॉजिकल वैल्यू यानी कि उसका जो जैविक मूल्य है, यानी कि उसकी जो क्वालिटी है, उसका जो गुण है वो हाई होता है, यानी कि अधिक होता है। अब हाई बायोलॉजिकल वैल्यू का मतलब क्या है? इसका मतलब है कि इसमें, क्योंकि जो प्रोटीन, सबसे पहले मैं ये बता देती हूँ, जो प्रोटीन वो किससे मिलकर के बना होता है? अमीनो अम्ल से, यानी कि अमीनो एसिड से मिलकर के बना होता है। अमीनो एसिड जो है वो प्रोटीन की इकाई होती है। तो आपके एसेंशियल यानी कि आवश्यक अमीनो अम्ल होते हैं और अनावश्यक अमीनो अम्ल होते हैं, ठीक है। तो जो आपके आवश्यक अमीनो अम्ल है, आवश्यक का मतलब है कि जो कि हमारे शरीर में बनते नहीं हैं, उन्हें हमें अपने आहार में लेने की जरूरत पड़ती है, ठीक है। तो जब हमारे शरीर में वो प्रोड्यूस नहीं हो रहे, उत्पन्न नहीं हो रहे, वो नहीं बन रहे हैं, देन अगर हम अपने आहार में भी उन अमीनो अम्ल को नहीं लेंगे, देन जो है हमारी जो प्रोटीन की रिक्वायरमेंट है वो पूरी नहीं हो पाएगी, क्योंकि अमीनो अम्ल से ही मिलकर के प्रोटीन बनते हैं। तो जो आवश्यक अनावश्यक वो होते हैं जो कि हमारे शरीर में बनते हैं, ठीक है, तो उन्हें हमें अपने डाइट से हम लें या ना लें जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि ऑलरेडी वो हमारे शरीर में बन रहे हैं। तो हम अपने आहार में अगर उन्हें कम मात्रा में भी ले रहे हैं, देन जो है हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती, उनकी डेफिशिएंसी नहीं होती, कमी नहीं होती। लेकिन जो एसेंशियल अमाइनो एसिड्स हैं इनको आवश्यक इसीलिए कहा गया है क्योंकि ये हमारे शरीर में नहीं बनते हैं, हमें इन्हें अपने भोजन में लेने की जरूरत पड़ती है, आवश्यकता होती है, इसीलिए इनको एसेंशियल अमाइनो एसिड्स कहा गया है। और ये करेक्ट प्रोपोर्शन में लेने की जरूरत होती है, यानी कि जो इनका अनुपात वो सही होना चाहिए। तो जो एसेंशियल अमाइनो एसिड्स हैं ये जो है जिन प्रोटीन में अच्छी मतलब आ, सारे एसेंशियल अमाइनो एसिड्स पाए जाते हैं और सही अनुपात में पाए जाते हैं, वो उन प्रोटीन की क्वालिटी यानी कि उनका जो गुण है, उनकी जो बायोलॉजिकल वैल्यू है वो अच्छी होती है और वो हमारे लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होते हैं, ठीक है। तो वो प्रोटीन पाए जाते हैं मिल्क में, एग में, मीट में और फिश में। अब बात करते हैं दूसरे ग्रुप की, तो pulses, oil seeds and nuts हैं। ये भी प्रोटीन में रिच होते हैं, लेकिन इनमें सभी आवश्यक अमीनो अम्ल नहीं पाए जाते हैं जो हमारे शरीर के लिए आवश्यक हैं, ठीक है। इसीलिए इनको जो है जो ये ग्रुप के प्रोटीन है, यानी कि जो पल्सेस, ऑयल सीड्स और नट्स हैं, ये मिल्क के यानी इन जो पहला वाला ग्रुप है इसके कंपैरिजन में जो ये प्रोटीन है वो अच्छे नहीं होते हैं। मतलब सही है, रिच प्रोटीन पाई जाती है इनमें, लेकिन इनकी जो क्वालिटी है वो उतनी अच्छी नहीं होती है जितनी कि मिल्क, एग, मीट और फिश की होती है। ओके, अब बात करते हैं रेगुलेटरी एंड प्रोटेक्टिव फूड्स की, यानी कि इसको हिंदी में बोलेंगे नियामक और सुरक्षात्मक फूड्स, यानी कि जो हमारे शरीर को सुरक्षा प्रदान करते हैं और उसके साथ साथ जो हमारे रेगुलर प्रोसेस है, हमारा जो बॉडी सिस्टम है चल रहा है, उसको नियामत यानी नियमित रूप से चलाने में मदद करते हैं। अब जैसे कि इसमें कौन-कौन से आपके फूड्स आ जाएंगे, मतलब वो फूड्स आएंगे इसमें जिनमें कि प्रोटीन, विटामिन्स और मिनरल्स अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं और वो क्या करते हैं, regulatory functions in the body. जैसे कि आपका हार्ट बीट है, यानी कि जो दिल की धड़कन है हमारी, वो रेगुलर बेसिस पर चलती है, उसको मेंटेन करते हैं। हमारे शरीर में जो वाटर बैलेंस है उसको बनाने, बनाए रखने में हेल्प करते हैं और जो हमारे शरीर का टेम्परेचर है, ठीक है, उसको भी मेंटेन करते हैं और प्रॉपर बनाए रखते हैं। तो ये रेगुलर बेसिस पर ज़रूरी है, इसीलिए इनको रेगुलेटरी फूड्स कहते हैं और ये हमारे शरीर को सुरक्षा प्रदान करते हैं। तो इसमें कौन-कौन से आ जाएंगे, इनको भी दो ग्रुप में डिवाइड किया गया है। एक तो वो फूड्स हैं जिसमें कि विटामिन्स, मिनरल्स और प्रोटीन अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं और इनकी बायोलॉजिकल वैल्यू, जो कि अभी हमने डिस्कस किया बायोलॉजिकल वैल्यू के बारे में, वो हाई होती है, ठीक है, जैसे कि milk, egg, fish and liver. Okay, और दूसरा है फूड्स, वो फूड्स आते हैं जिसमें कि विटामिन्स और मिनरल्स, मतलब कुछ सर्टेन विटामिन्स और मिनरल्स उसमें रिच होते हैं, अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं, जैसे कि ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स और फ्रूट्स, यानी कि फल और जो हरी पत्तेदार सब्जियां हैं जिसमें कि कुछ विटामिन्स और कुछ मिनरल्स जो है वो अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं। तो ये जो है हमारे सुरक्षात्मक फूड्स भोजन कहलाते हैं। ओके, अब आते बात करते हैं repair and maintenance of health की, यानी कि स्वास्थ्य की मरम्मत और रख रखाव के लिए जिन फूड्स की जरूरत होती है उनमें कौन-कौन से फूड्स आते हैं, वो हैं जिनमें कि फाइटोकेमिकल्स और एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं। अब जो फाइटोकेमिकल्स और एंटीऑक्सीडेंट्स हैं इसके बारे में जब हमने इसके पहले जो वीडियो आपके साथ डिस्कस किया हुआ है जिसमें कि कुछ महत्वपूर्ण तथ्य के बारे में यानी कि टर्म्स के बारे में हमने डिटेल में डिस्कस किया है, तो उसमें हमने फाइटोकेमिकल्स की भी बात की थी और एंटीऑक्सीडेंट्स की भी बात की थी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है देन आप जो है जो प्रीवियस वीडियो है इसके पहले मैंने शेयर किया हुआ है तो वो आप देख लो, आपको समझ में आ जाएगा कि ये क्या होते हैं। ठीक है, तो फाइटोकेमिकल्स हमें प्लांट से मिलते हैं और एंटीऑक्सीडेंट्स ये भी हमें मुख्य रूप से हमें जो पेड़ पौधों से ही प्राप्त होते हैं। तो ये हमारे शरीर को जो डिफरेंट डिफरेंट रोग हैं, अलग-अलग प्रकार के रोग हैं, उनसे जो है हमारी सुरक्षा करते हैं। ठीक है, किस तरीके से करते हैं ये हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, तो उसमें आप जो है देख सकते हो, वो वीडियो आप देख सकते हो।
ठीक है, अब ये क्या कौन कौन से रोग, जैसे कि कैंसर है, हार्ट डिजीज है और जो डायबिटीज मेलाइटस है उसको भी कंट्रोल करने में, उनसे हमको प्रिवेंट करने में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ठीक है, अब जैसे इसमें अगर हम एग्जाम्पल करें तो इसमें जो फूड्स आएंगे वो फंक्शनल फूड आएंगे। ठीक है, और फंक्शनल फूड कौन कौन क्या होते हैं इसके बारे में भी हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया है, तो वहां पर आप जाकर देख सकते हो कि फंक्शनल फूड क्या कौन है, इन्हें फंक्शनल फूड क्यों कहते हैं। ठीक है, तो इनमें कौन कौन से फूड आ रहे हैं, होल ग्रेन्स यानी कि आपके अनाज आ रहे हैं, साबुत अनाज, सोयाबीन है, हरी पत्तेदार सब्जियां हैं और जो रंग बिरंगे फल और ये आपके जो स्पाइसेस हैं, ठीक है, जो मसाले हैं, वो सारे आपके फंक्शनल फूड में आ जाते हैं। ओके, अब जैसे हम बात कर रहे हैं कि अगर हम जैसे जो भी पोषक तत्व ले रहे हैं, ठीक है, अगर हम उसको सही मात्रा में ले रहे हैं, सही अनुपात में ले रहे हैं, देन क्या होता है, जो हमारा शरीर है वो खुद ही अपने आप को रिपेयर कर लेता है। ठीक है, और हमारे शरीर को, शरीर जो है वो हेल्दी बना रहता है, स्वस्थ बना रहता है। जैसे कि आपने देखा होगा कि कभी हमारी स्किन जो है कट जाती है, अक्सर कटती रहती है, ठीक है, कहीं हल्की सी कट गई, कहीं तो क्या होता है कि वो अपने आप ही हील हो जाती है, ठीक है, घाव भर जाते हैं, क्योंकि हम जो फूड्स ले रहे हैं रेगुलर बेसिस पर ले रहे हैं, जैसे कि सब्जियां ले रहे हैं, हरी पत्तेदार सब्जियां ले रहे हैं, फल खा रहे हैं, सीरियल्स ले रहे हैं, ग्रेन्स ले रहे हैं, पल्सेस ले रहे हैं, ठीक है, दूध ले रहे हैं, तो ये सब जो हम रेगुलर बेसिस पर अपनी डाइट ले रहे हैं तो उनसे जो हमको विटामिन मिल रहे हैं, मिनरल्स मिल रहे हैं, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट्स, ये सारे जो मिल रहे हैं पोषक तत्व, तो वो क्या करते हैं, हमारी बॉडी जो है उनकी मदद से खुद ही जो घाव हुए हैं उनको जो है हील कर देती है, यानी उनको सही कर देती है। और रेगुलर आपने देखा कि हेयर फॉल्स होते रहते हैं, तो कितने भी आपने अक्सर होता है कि हेयर फॉल्स हो रहे हैं, डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट हम यूज़ करते हैं, कभी ये शैम्पू, कभी वो शैम्पू, कभी ये कंडीशनर, वो तेल, तो अलग अलग टाइप के जो है तेल, शैम्पू वगैरह यूज़ करते हैं। लेकिन आपने देखा होगा आप कितना भी ये जो है प्रोडक्ट यूज़ करो, लेकिन अगर आपकी डाइट अच्छी नहीं है देन जो है आपकी जो ये हेयर फॉल की प्रॉब्लम है वो बनी रहेगी। और अगर आप अच्छी मात्रा में डाइट लेते हो देन जो है ये आपकी प्रॉब्लम ऑटोमेटिकली सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, बस आपको जो अपने बालों को जो है साफ रखने की जरूरत है, ठीक है, और उसके साथ साथ में डाइट प्रॉपर होनी चाहिए, ये जरूर ध्यान रखिए। और देखा होगा कि अपने शरीर पर रेड और व्हाइट जो ब्लड सेल्स हैं, ठीक है, हमारे शरीर में जो पाए जाते हैं आरबीसी और डब्ल्यूबीसी, ये भी रेगुलर बेसिस पर क्या होते हैं, मरते रहते हैं और नए बनते रहते हैं। तो ये भी हम जो डाइट ले रहे हैं उन्हीं के द्वारा हमको ये सारे काम होते हैं। ठीक है, सॉरी, अब बात करते हैं सोशल फंक्शन की, यानी कि सामाजिक कार्य की। तो उसमें क्या है, सामाजिक कार्य में अगर हम बात करें तो जो है, जो फूड है वो एक हमारे जो सामाजिक जीवन है उसमें भी एक सिंबल का काम करते हैं, ठीक है। क्योंकि हम देखा होगा कि अपने हम समाज में एक दूसरे से मिलते हैं, एक दूसरे के साथ जो है अपने भोजन को शेयर करते हैं, चाहे वो बचपन में हो, हम अपने स्कूल में जाते हैं तो वहाँ पर टिफिन शेयर कर रहे हैं, ठीक है, घर में भी या फिर कोई फंक्शन होता है तो वहाँ जाते हैं तो वहाँ पर भी हम अपने फूड्स को एक दूसरे के साथ में शेयर करते हैं। इसका मतलब है कि हम सामाजिक रूप में एक दूसरे को एक्सेप्ट कर रहे हैं, ठीक है। और जब आप किसी के साथ अपने भोजन को शेयर करते हो तो इसका मतलब कि आप उनसे फ्रेंडशिप कर रहे हो, आप उनकी रेस्पेक्ट कर रहे हो और उनको अपने समाज में, अपने समुदाय में उनको एक्सेप्ट कर रहे हो, ठीक है। तो इस तरीके से जो भोजन है वो भी एक मीडियम है हमारी खुशी को एक्सप्रेस करने का, हमारी एक्सेप्टेंस को एक्सप्रेस करने का, ठीक है। जैसे आपने देखा होगा कि बहुत सारे जो है फंक्शन होते हैं, किसी का बर्थडे हो गया, किसी की एनिवर्सरी हो गई, या फिर किसी की शादी हो गई, या फिर हमारे, हमारी जो लाइफ है उसके डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस में कोई ना कोई फंक्शन होता रहता है, यानी कि हम अपनी खुशी को जाहिर करते हैं जो है कोई फंक्शन करके। और उस फंक्शन में हम क्या करते हैं, हमारा जो मेन फोकस होता है वो होता है भोजन। हम डिफरेंट डिफरेंट तरीके के भोजन तैयार करते हैं और उस भोजन के थ्रू उसमें डिफरेंट अलग-अलग लोग आते हैं, हमारे फ्रेंड्स आते हैं, हमारे रिलेटिव्स आते हैं, ठीक है। तो सब अलग-अलग कम्युनिटी के हो सकते हैं, रिलीजन के हो सकते हैं, ठीक है, अलग-अलग कास्ट के हो सकते हैं। तो सभी आते हैं, उनके साथ हम अपने भोजन को शेयर करते हैं, उनको एक्सेप्ट करते हैं, ठीक है, अपनी भावनाओं को, अपनी खुशी को उनके साथ शेयर करते हैं। तो इस तरीके से जो भोजन है वो एक तरीके का सामाजिक कार्य भी करता है, ठीक है। ओके, तो ये हो गया कि function of food और classification of food और किस तरह और संरचना, भोजन की जो संरचना होती है वो किन किन पोषक तत्वों से मिल करके होती है। तो ये टॉपिक जो है आपका कवर हो गया है। अब नेक्स्ट जो भी टॉपिक है वो भी मैं आपके साथ लेकर के आऊंगी, ठीक है, जिसमें कि हम आपको खाद्य समूह के बारे में डिस्कस करेंगे। आईसीएमआर ने जो पुराना दिया हुआ था, पांचों खाद्य ग्रुप दिए थे, उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे और जो उन्होंने अभी नया दिया हुआ है खाद्य ग्रुप उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। तो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि जो भी यूपी टीजीटी और पीजीटी का अभी तो ये रद्द हो गया है, कैंसिल कर दिया गया, लेकिन जल्दी ही नोटिफिकेशन आ जाएगा, एग्जाम भी जल्दी होगा। तो मैं पूरी कोशिश करूंगी कि आपका जो भी टीजीटी और पीजीटी का जो भी कोर्स है वो सारे के सारे जो है मैं आपके साथ में वो डिस्कस कर लूँ, सारे कोर्स आपके कंप्लीट करवा दूँ। अब चूंकि मैं रेगुलर बेसिस पर वीडियोस नहीं डाल पा रही हूँ, ठीक है, थोड़ा बिजी होने के कारण, लेकिन मैं कोशिश करूँगी कि जितनी ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस जल्दी से जल्दी आपके साथ शेयर कर सकूँ, मैं शेयर करूँ और आपके सिलेबस को भी कवर कर सकूँ। और अगर आपको नोट्स चाहिए तो हमें बताइएगा, आपको नोट्स भी मैं प्रोवाइड करवा दूँगी, ठीक है। और नोट्स के लिए आपको जो है आ, मेरा जो टेलीग्राम चैनल है, जो कि मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे देती हूँ, तो वहाँ पर जा कर के आप जो है नोट्स वहाँ से ले सकते हो। ओके, तो इसी तरीके से आप जो है देखते रहो और सुनते रहो। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इसको लाइक करना ना भूलें और सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें, जिससे कि और लोगों को भी इसका फ़ायदा हो सके, ठीक है। अगर वो तैयारी कर रहे हैं, जो भी यूपी टीजीटी और पीजीटी Home Science की तैयारी कर रहे हैं, वो इसकी तैयारी कर सकें। और ये चैनल हमारा फ्री है, बिल्कुल फ्री है और नोट्स भी फ्री है, तो इसमें कोई चार्जेस नहीं है, ठीक है। तो आप जो है बिना किसी प्रॉब्लम के हमारे वीडियोस को देख सकते हो और इस नोट्स भी प्राप्त कर सकते हो। चलिए, okay, thank you so much.